Hello my followers, how are you? आज हम बात करने वाले हैं why you should have a dream जिसके लिए आप इमोशनली कनेक्टेड हो। आपने ओम शांति ओम मूवी का वो डायलॉग जरूर सुना होगा। शाहरुख खान उस पिक्चर में एक डायलॉग बोलते हैं, अगर आप किसी चीज को पूरे दिल से चाहें तो पूरी कायनात उसे आपसे मिलाने की साजिश में लग जाती है। माय डियर फ्रेंड, यहां पे जो एक चीज समझने वाली है, कायनात का मतलब है इनफाइनाइट इंटेलिजेंस। उसको हम अलग-अलग भाषा में बोलते हैं। हम उसे गॉड बोलते हैं, हम उसे सुप्रीम पावर बोलते हैं, हम उसे यूनिवर्स बोलते हैं, हम उसे यूनिवर्सल पावर बोलते हैं। हम चाहे उसे किसी भी नाम से पुकारें, इनफाइनाइट इंटेलिजेंस के पास हमारे हर एक सवाल का जवाब है। मगर केवल एक चैलेंज है, इनफाइनाइट इंटेलिजेंस हमारे कॉन्शियस ब्रेन के साथ कनेक्ट नहीं करती, वो हमारे कॉन्शियस ब्रेन के साथ कम्युनिकेट नहीं करती। इनफाइनाइट इंटेलिजेंस केवल और केवल हमारे सबकॉन्शियस ब्रेन के साथ कम्युनिकेट करती है, और हमारे सबकॉन्शियस ब्रेन की जो लैंग्वेज है वो है इमोशंस। जब तक हम इमोशनली चार्ज नहीं होते किसी सिचुएशन के लिए, हमारा सबकॉन्शियस ब्रेन उसको एक्सेप्ट करके कम्युनिकेट नहीं करता। मैं एक छोटा सा एग्जांपल आपको बताना चाहता हूं। अगर आपने कभी रात को कोई डरावना सपना देखा हो तो होता क्या है, आप डर के उठ जाते हैं, जबकि एक्चुअल में भूत नहीं था, एक्चुअल में कोई ऐसी डरावनी सिचुएशन नहीं थी, मगर क्योंकि उस समय पे आपका कॉन्शियस ब्रेन सो रहा था और आपके सबकॉन्शियस ब्रेन ने उस बात को सच मान लिया, तो उसने उसके अकॉर्डिंगली कम्युनिकेट किया और आपकी बॉडी ने उसके अकॉर्डिंगली रिस्पॉन्ड किया। सबकॉन्शियस ब्रेन हमारे लिए कॉन्शियस ब्रेन और इनफाइनाइट इंटेलिजेंस के बीच में एक ब्रिज का काम करता है, और इनफाइनाइट इंटेलिजेंस से कम्युनिकेट करने का काम सबकॉन्शियस ब्रेन का होता है, जिसकी लैंग्वेज इमोशंस होती है। तो अगर आप किसी dream के लिए इमोशनली चार्ज नहीं हैं तो वो dream आपकी लाइफ में कभी भी पूरा नहीं होगा। इसीलिए आपको एक ऐसा गोल सेट करना होता है जिसको आप दिल से फील करें, और इसलिए वो डायलॉग बोला गया है, अगर आप किसी चीज को दिल से चाहें, दिल से चाहें तो पूरी कायनात उसे आपसे मिलाने की साजिश में लग जाती है। सो फाइंड अ dream जिसके लिए आप इमोशनली चार्ज हो and start working for it. वो dream आपकी जिंदगी में जरूर पूरा होगा। I hope इस वीडियो ने जरूर आपको हेल्प किया होगा। अगर हेल्प किया है तो इसको लाइक, कमेंट एंड शेयर जरूर करें। अब मिलेंगे कल एक नई वीडियो के साथ। Till then stay safe, stay blessed, bye, take care.